नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है Vineet Sagar. Recently Khandwa railway station से कुछ स्मगलर्स को अरेस्ट किया गया egyptianvultures के साथ। तो आज इस इंसिडेंट के बारे में हम डिस्कस करेंगे, इसके साथ साथ egyptianvultures के बारे में इन डिटेल डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जामिनेशन पर्सपेक्टिव में इंपॉर्टेंट है। ये कांड हुआ था दोस्तों मध्य प्रदेश में। सेंट्रल उत्तर प्रदेश से बिलोंग करने वाला एक वल्चर स्मगलिंग रैकेट सात egyptianvultures को एक प्लास्टिक बैग में डालकर स्मगल करने की कोशिश कर रहा था। तो ट्रेन में बैठे हुए कुछ और पैसेंजर्स को डाउट लगा, उन्होंने रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स को बताया, तो उन्होंने आके उन्हें अरेस्ट किया एंड जितने वल्चर्स थे इन्हें स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट को हैंड ओवर किया। इसके बाद फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने मेडिकल एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया, डॉक्टर्स ने यह कंफर्म किया the birds are fit to release. अब दोस्तों egyptian vulture के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल्स। इनका साइंटिफिक नाम है नियोफ्रॉन पर्सनोटेरस। ये one of the globally threatened vulture species है जो इंडिया में दिखते हैं। हिंदी में इन्हें सफ़ेद गिद्ध भी बोला जाता है, मतलब white vulture. Bird life international के हिसाब से इनकी जो प्रेजेंट ग्लोबल ब्रीडिंग पॉपुलेशन है बारह हज़ार से लेके अड़तीस हज़ार तक। egyptian vulture अपना घोंसला जो है कभी-कभी लेजेस में बनाते हैं, केव्स में बनाते हैं, क्लिफ्स में बनाते हैं, पत्थर वाले इलाके में बनाते हैं। इंडिया में तो large trees, buildings, electricity pylons में भी ये अपना घोंसला बनाते हैं। International Union for Conservation of Nature का रेड लिस्ट में एंडेंजर्ड कैटेगरी में डाला हुआ है। अब इंपॉर्टेंस ऑफ वल्चर क्या है? देखिए वल्चर्स आर स्लो ब्रीडर्स। देखिए इनकी जो ब्रीडिंग है बहुत स्लो पेस में होता है, मतलब इनकी जो पॉपुलेशन रिप्लेसमेंट है ये स्लो पेस में होता है, इसलिए एक एक इंडिविजुअल को कंसर्व करना बहुत ही ज़रूरी है, नहीं तो ये एक्सटिंक्ट हो जाएगा। एंड जनरली वल्चर्स जो है अदर कार्निवोर्स को खाते हैं एंड ओपन कैरकसेस भी खाते हैं। कैरकसेस मतलब क्या होता है? डेड बॉडी ऑफ एनिमल्स। और इनकी जो बिल है ये बहुत ही पावरफुल है एंड लॉन्ग स्टैंडर्ड नेक से इससे ये कैरकसेस के अंदर मीट चंक्स को बोन से ऐसे ही खींच लेते हैं। अब दोस्तों ये जो वल्चर है ये health of the ecosystem maintain करने में बहुत बड़ा पार्ट प्ले करते हैं। कैसे? क्योंकि ये कैरकस खाते हैं। देखिए जब एनिमल्स मरते हैं इनकी जो डेड बॉडी दो तीन चार दिन के बाद एकदम खराब हो जाता है, पर ये जो वल्चर है ये पूरा कैरकस खा लेते हैं, केवल हड्डी छोड़ देते हैं। आप देखिए दूसरे जो कार्निवोर्स है वो डेड बॉडीज को इतना पसंद नहीं करते हैं, क्योंकि डेड बॉडीज के अंदर क्या है दोस्तों काफ़ी सारे बैक्टीरियाज रहते हैं। वो बैक्टीरिया से कोई एनिमल का डेथ भी हो सकता है, पर वल्चर को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, क्योंकि वल्चर के पेट के अंदर हाईली एसिडिक कंटेंट्स है। ये हाई एसिडिटी की वजह से जितने भी बैक्टीरिया है वो ऐसे ही मर जाएगा। इसलिए हेल्थ ऑफ द इकोसिस्टम को वल्चर जो है बहुत बड़ा पार्ट प्ले करते हैं। नहीं तो क्या होगा, ये जो कैरकसेस है ये पूरा वाटर सिस्टम को कंटामिनेट कर सकता है और, और बैक्टीरिया फैला सकता है, है कि नहीं। और हो सकता है कुछ कार्निवोर्स आके भूख लगेगा तो ये डेड बॉडी खा ले, तो इसके अंदर भी बैक्टीरिया चला जाएगा और वो भी एनिमल मर जाएगा, है कि नहीं।
अब दोस्तों इनके ऊपर मेजर थ्रेट्स क्या क्या है। सबसे बड़ा थ्रेट आप बोल सकते हो ड्रग डाइक्लोफेनाक। डाइक्लोफेनाक एक ऐसा ड्रग है जो कैटल्स में यूज होता है कैटल डिसीजेस क्योर करने के लिए। पर देखिए दोस्तों, जब कैटल मरते हैं इनके भी डेड बॉडी या फिर कैरकसेस वल्चर्स खाते हैं, तो वल्चर्स के शरीर के अंदर ये डाइक्लोफेनाक चले जाता है। इसकी वजह से वल्चर्स का जो किडनी है उसका फेलियर हो जाता है, जिस वजह से मर जाते हैं। तो ये डाइक्लोफेनाक के कारण थाउजेंड्स ऑफ वल्चर्स का डेथ हुआ था एक टाइम पे यूरोप में, साउथ एशिया में, इवन इंडिया में भी। ऐसा एक रिपोर्ट में बोला गया था साउथ एशिया में तो 99% इनका पॉपुलेशन डिक्लाइन हो रहा था डाइक्लोफेनाक के कारण। देखिए 2008 में वल्चर्स को कंसर्व करने के लिए ही गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने डाइक्लोफेनाक को बैन किया था, ठीक है। पर ऐसा एक रीसेंट रिपोर्ट आया था कुछ अलग फॉर्म में अभी भी डाइक्लोफेनाक यूज होता है करके, ठीक है। अब देखिए इंडिया की बात करें तो 1980s में अराउंड 40 मिलियन वल्चर्स थे। प्राइमरली तीन स्पीशीज से बिलोंग करते थे, एक है white back vulture, long bill vulture and slender bill vulture. पर 2017 में एक डाटा आया था केवल 19,000 बचा हुआ करके, ठीक है। अब इंडिया में भी और दुनिया में भी इनका लाइफ के ऊपर एक मेजर थ्रेट है इलेक्ट्रिक लाइंस। काफ़ी सारे वल्चर्स का डेथ हो जाता है इलेक्ट्रोक्यूट हो गए, बेसिकली इलेक्ट्रिक लाइंस में ये कोलाइड करते हैं। आजकल एनर्जी डिमांड इतना बढ़ गया है तो हर जगह में इनकी जो हैबिटेट में इलेक्ट्रिक लाइंस हैं इसकी वजह से इनका डेथ हो जाता है। इवन हमारा जो ग्रेट इंडियन बस्टार्ड है उसका भी काफ़ी डेथ रिपोर्ट होता है ये इलेक्ट्रोक्यूशन की वजह से। और एक चीज़ बताना था दोस्तों, मैंने आपको ड्रग डाइक्लोफेनाक के बारे में बताया जिस वजह से काफ़ी सारे वल्चर्स का डेथ हुआ था। 2012 में स्पेन में भी काफ़ी सारे वल्चर्स का डेथ हुआ था। तब ये पता चला वल्चर्स के शरीर के अंदर फ्लूनिक्सिन करके एक ड्रग का प्रेजेंस था करके। ये भी एक टाइप का ड्रग है, तो नाम बस आप ध्यान दीजिएगा फ्लूनिक्सिन। और मेजर थ्रेट क्या हो सकता है? ऑब्वियस सी बात है हैबिटेट लॉस एंड डिग्रेडेशन। ये तो दुनिया भर में जितने स्पीशीज है ह्यूमंस को छोड़ के उनके ऊपर ये हैबिटेट लॉस एंड डिग्रेडेशन का थ्रेट तो है दोस्तों, क्योंकि आजकल इतने सारे इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट हो रहा है, ह्यूमन पॉपुलेशन इंक्रीज हो रहा है, इसलिए इनका हैबिटेट जो है धीरे धीरे डिग्रेड हो रहा है। ये सबसे बड़ा एक थ्रेट है इनके ऊपर। अब दोस्तों फाइनली वल्चर्स के कंजर्वेशन के लिए इंडिया में क्या क्या मेजर्स अडॉप्ट किया है। सबसे पहला, Central Zoo Authority and Bombay Natural History Society ने vulture conservation breeding programme establish किया था, जिसे वो थ्री क्रिटिकली एंडेंजर्ड स्पीशीज का ब्रीडिंग करवाया था। अभी तक एट सेंटर्स इन्होंने एस्टैब्लिश किया है and so far 396 vultures of three species को सक्सेसफुली इन्होंने बचाया है। फिर देखिए वल्चर सेफ जोन प्रोग्राम ये इंप्लीमेंट हो रहा है eight different places in the country में। बेसिकली जहां भी वल्चर्स का पॉपुलेशन ज़्यादा है, जैसे उत्तर प्रदेश में। और एडिशनल कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर्स भी प्लान किया जा रहा है पूरी कंट्री में, जैसे कि उत्तर प्रदेश में, त्रिपुरा में, महाराष्ट्र में, कर्नाटका में, तमिलनाडु में, एक्सेट्रा एक्सेट्रा। और पिंजौर हरियाणा में एक जटायु कंजर्वेशन ब्रीडिंग सेंटर है, ये दुनिया का लार्जेस्ट फैसिलिटी है। ये हरियाणा में बीर शिकारगढ़ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में लोकेटेड है। इधर इंडियन वल्चर स्पीशीज का ब्रीडिंग एंड कंजर्वेशन भी होता है।
फाइनली एक action plan for vulture conservation है 2020-25। इस एक्शन प्लान के अंदर काफ़ी अच्छे अच्छे मेजर्स हैं वल्चर्स को कंजर्व करने के लिए, जैसे the new plan automatically removes veterinary use of a drug if it is found to be toxic to vultures. जैसे डाइक्लोफेनाक की वजह से काफ़ी सारे वल्चर्स का डेथ हुआ था, ये और रिपीट नहीं होने के लिए जब भी कोई वेटनरी ड्रग आता है मार्केट में, ये सबसे पहले चेक करता है ये वल्चर्स के लिए टॉक्सिक तो नहीं है। तो ये काम drugs controller, controller general of India के सहायता से करते हैं, ठीक है। और इस एक्शन प्लान के अंडर हर स्टेट में at least one vulture safe zone होनी चाहिए पॉपुलेशन ऑफ वल्चर्स को कंजर्व करने के लिए। एंड ये जो सेंटर्स है ये कंजर्वेशन एंड ब्रीडिंग भी करवाएंगे। तो दोस्तों that's end of it. I hope आपको समझ में आया होगा। लेक्चर की PDF एज यूजुअल आपको टेलीग्राम चैनल में मिल जाएगा, जिसका लिंक नीचे प्रोवाइडेड है। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.